Hello friends, welcome to my channel Shashi sir ki class. आज का हमारा टॉपिक है would. आज हम आपको would के विषय में बताने वाले हैं कि would का इस्तेमाल कहाँ और कैसे किया जाता है। हम आपको hindi और english में पूरा डिटेल के साथ, एग्जाम्पल के साथ बताने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की class. आइए सबसे पहले would का इस्तेमाल देखते हैं। Would का इस्तेमाल हम कर पाता के सेंस में करते हैं, मतलब जब कोई क्रिया कुछ करती हो तो हम उसमें would का इस्तेमाल करते हैं। आइए इसके रूल को समझते हैं। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट को लिखना होता है, इसके बाद would, would के बाद आप वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसके बाद जो अदर वर्ड्स होंगे उसको लिख दिया जाता है। आइए कुछ एग्जाम्पल्स देते हैं ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए। वो आता, ही would कम। तुम सो पाते, you would sleep. मैं क्रिकेट खेल पाता, आई would प्ले क्रिकेट। अब आइए would be का इस्तेमाल देखते हैं। Would be का इस्तेमाल होता के सेंस में होता है। अब होता मतलब कि किसी का कुछ बनना। आइए इसके रूल को समझते हैं। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट को रखना होगा, इसके बाद आप would be को रखेंगे, इसके बाद आपको नाउन को रखना होगा। आइए कुछ एग्जाम्पल्स देते हैं ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए। मैं एक खिलाड़ी होता, आई would be a player. तुम एक गायक होते, you would be a singer. Riya एक अभिनेत्री होती, Riya would be an actress. Would be का इस्तेमाल रहा होता के सेंस में भी होता है। इसका स्ट्रक्चर होता है, सबसे पहले आपको सब्जेक्ट रखना होता है, इसके बाद आप would be, would be के बाद आप वर्ब में आईएनजी जोड़ेंगे क्योंकि ये कंटिन्यूअस का सेंस देता है। इसके बाद आप अदर वर्ड्स को लिख देंगे। आइए कुछ एग्जांपल्स देते हैं ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए। वो स्कूल जा रहा होता, इसका मतलब है कि यह काम कंटिन्यूअस होता, तो इसको आप बनाएंगे he would be going to school. बच्चे सो रहे होते, the children would be sleeping. Would be का इस्तेमाल किया जाता है कि सेंस में भी किया जाता है या पैसिव होता है। आइए इसके रूल को समझते हैं। इसमें सबसे पहले आपको सब्जेक्ट को रखना होता है, सब्जेक्ट के बाद would be, would be के बाद आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म, क्योंकि पैसिव में जनरली वर्ब का थर्ड फॉर्म इस्तेमाल किया जाता है। इसके बाद जो अदर वर्ड्स होंगे उसको लिख दिया जाएगा। आइए कुछ एग्जाम्पल्स देते हैं ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए। मुझे वहां भेजा जाता, ये पैसिव है, आई would be sent there. उसे आपके द्वारा पुरस्कार दिया जाता, he would be given the prize by you. आपको एक कार दिया जाता, you would be given a car. आइए अब would have का इस्तेमाल देखते हैं। Would have का इस्तेमाल पास होता के सेंस में किया जाता है। इसका रूल होता है, सबसे पहले आपको सब्जेक्ट को रखना होता है, सब्जेक्ट के बाद would have, would have के बाद आपको नाउन को रखना होता है। आइए कुछ एग्जाम्पल्स देते हैं ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए। मेरे पास एक मोबाइल फोन होता, I would have a mobile phone. उसके पास एक किताब होता, he would have a book. Shreya के पास पैसे नहीं होते, Shreya would not have money. अगर आपको नॉट लगाना है तो would और हैव के बीच में आप नॉट का इस्तेमाल करेंगे। Would have का इस्तेमाल चुका होता, चुकी होते या चुके होते के सेंस में भी किया जाता है। आइए इसके रूल को समझते हैं। सबसे पहले इसमें सब्जेक्ट को रखा जाता है। सब्जेक्ट के बाद would have, यहाँ पर would have के बाद आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म देना होता है। इसके बाद जो अदर वर्ड्स होंगे उसको लिख दिया जाएगा। आइए कुछ एग्जाम्पल्स देते हैं ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए। तुम स्कूल जा चुके होते, you would have gone to school. वो अपना काम कर चुकी होती, she would have finished her work. आइए अब would have been के इस्तेमाल को समझते हैं। इसका इस्तेमाल किया जाता है कर रहा होता के सेंस में, मतलब कि कोई खास समय में कोई काम होता रहता है। आइए इसके रूल को समझते हैं। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट को रखना होता है, इसके बाद आप would have been को रखेंगे, इसके बाद वर्ब में आईएनजी जोड़ेंगे, इसके बाद ऑब्जेक्ट को रखेंगे और सिंस और फॉर का इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद जो अदर वर्ड्स होंगे उसको लिख दिया जाएगा। आइए कुछ एग्जाम्पल्स देते हैं ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए। मैं सुबह से खेल रहा होता, I would have been playing since morning. वह दो घंटों से खेल रही होती, she would have been playing for two hours. Would have been का एक और इस्तेमाल को देखते हैं। इसका इस्तेमाल जा चुका होता के सेंस में किया जाता है या पैसिव सेंटेंस होता है। इसके रूल को समझते हैं। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट को रखना है, इसके बाद would have been का इस्तेमाल करेंगे और पैसिव है तो वर्ब का थर्ड फॉर्म देंगे, इसके बाद ऑब्जेक्ट को देंगे, इसके बाद बाय और इसके बाद जो एजेंट होगा जिसके द्वारा कोई काम किया जाएगा उसको रख दिया जाएगा। आइए कुछ एग्जाम्पल्स देते हैं ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए। उसे अंग्रेजी पढ़ाया जा चुका होता, he would have been taught English. मुझे राम के द्वारा भेजा जा चुका होता, I would have been sent by Ram. कुछ सेंटेंस आपके लिए जिसका रिप्लाई आपको इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में करना है। वो दो दिनों से किताब पढ़ रही होती, मुझे घर भेजा जा चुका होता, मेरे पास एक किताब नहीं होता, आपको खिलाया जाता, आप एक डॉक्टर होते। आई होप अब आपको would से संबंधित जो भी प्रॉब्लम्स होगा उसका सॉल्यूशन आपको मिल गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारी मुलाकात फिर होगी एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.